आपत्ती दर्ज कराने के बाद भी उस चैनल ने माफी तो माग ली लेकिन भाजपा के नेता अभी भी राहुल जी की छवी खराब करने के लिए उस वीडियो को सर्कूलेट कर रहे हैं आप उनके सोशल मीडिया हैंडल्स पर जाएए अभी भी वो वीडियो मौझूद है सर्कूलेट करने वालों में प्रमुख हैं विडंबना की बात है सूचना है वह हम प्रसारन मंत्री रह हुए हैं राजेवर्धन राठोर जी और अन्यनेता भी हैं राहुल गांधी जी के बारे में जिस तरह से भ्रामक प्रचार प्रसार और दुनिया वर की जो अनर्गल बाते होती हैं उसका मैं पुरजूर विरूद करता हूँ कॉंग्रेस पार्टी एक नीतियों उससे धानतों पर आज भी खड़ी है और गाजी पूर ही नहीं पूरे देश के अंदर मैं इस वक्त डाक्टर मारकंडे सिंग से बात कर रहा हूँ जिनके रवलग में कांग्रेस की सिफ़त मौजूद है और कांग्रेसी डाक्टर मारकंडे सिंग के नाम से पूरे जनपत गाजे पूरे में मशूर है मैं इन से जाना ये चाहता हूँ कि आपके नेता मनिय राहुल गांधी ने अक्सर पार्लमेंट से लेकर जब बक्तब देते हैं तो भारत के राज़्टी मीडिया और भाजिनता पार्टी के लोग तरह तरह के नाम देकर उन्हें बदनाम करते हैं इस सम्मन में आपके क्या ख्यालात हैं? राहुल गांधी जी को जो मैंने देखा है मैं साड़े तीन घंटा उनके साथ रहा पहली बार दूसरी बार मैं उनके साथ साथ गंटा रहा और तीसरी बार उनके साथ मुझे भठा परसोल में पदयातरा करने का भी मुझे मौका मिलाता और किशानों की जमीनों के सवाल पर उन्होंने भठा परशोल की एक यातरा की थी तो राहुल गांधी जी के बारे में जो भ्रामक प्राचार जो हमारी विपक्ष की पार्टी जो रही उसमें और जो सत्ता में आज है उनके भ्रामक प्राचार से उन्होंने मीडिया को सारा मैनेजमेंट किया हुआ है लाखो करोडों रूपया खर्च कर रहे हैं मीडिया पर और खर्च करने के बाद राहूल जी के उपर तमाम तरह के इलजाम, तमाम तरह की बातें आओ तमाम तरह की चीज़ें कॉंग्रेस पर आज हो रही है जिसका मैं बहुत ही पुज़ूर बिरोद करता हूँ इनकी कॉंग्रेस पार्टी एक सिधानत और विचारधारा की पार्टी है आज से नहीं 1885 की कॉंग्रेस का जो सफर है वो बहुत खुस्तूरत सफर है और इस देश में जो कॉंग्रेस चल रही है आज भी कॉंग्रेस उसी विचारधारा से जुड़ी भी कॉंग्रेस पार्टी है और हाँ राहुल गांधी जी के बारे में जिस तरह से भ्रामक प्रचार प्रसार और दुनिया वर की जो अनरगल बाते होती है उसका मैं पुर्जूर विरूद करता हूँ कॉंग्रेस पार्टी एक नीतियों उसे धानतों पर आज भी खड़ी है और गाजीपूर ही नहीं पूरे देश के अंदर गाजीपूर तो वो जमीन है जहां यहां के नवजवानों ने और 942 में अंग्रेजों से सीधे सीने में गोली खाई थी महमदाबाद इसका जीता जागता हो दारण है यहां का जो नवजवान है बीर अब्दूल हमीद यहां का जो नवजवान इस देश की लड़ाई में कुर्बानी देने के लिए हमेशा तत्पर रहा है मैं तो एक फोजी का बेटा हूँ और मैंने बहुत नद्दिक से इन सारी सीजों को मैं देख रहा हूँ जान रहा हूँ मैं तो कॉंग्रेस पाटी जिस तरह से राहूल गांदी जी को बदनाम करने की कोशिस आज भी की जा रही है रोजगारी बेरोजगारी के सवाल पर रहूल गांदी जी ने जब इस देश को यहां के नोजवानों को खड़ा किया जिस तरह से फोज में चार साल के नाम पर भरती के नाम पर मैं तो पिता जी फोजीरह में जानता हूँ कि नाम पर किस तरह से इस देश के नोजवानों का सोसन होगा जो सामने दिख रहा है राहुलक जी इसके लिए चिंती थे और चारो तरफ जो भै और इसका वातावन जो का लागातार भारती जनता पार्टी बना रही है जिसका पूरा का पूरा मुल्क जल रहा है और इसका सबसे बड़ा उधार चारो तरफ दिखाई दे रहा है उसके बावजूद भी सुप्रिम कोर्ट तक ने इस बात को कहा है फिर भी भारती जनता पार्टी को लोगों के चेरे पर कोई सिकर नहीं है इससे बड़ा फरेव इससे बड़ा जूट इससे बड़ा क्या हो सकता है मैं राहूल गांदी जी के साथ हूँ कॉंग्रेस पार्टी के साथ हूँ हम लोग कॉंग्रेसी हैं और मरते दम तक कॉंग्रेस के नीटियों उसे धानतों के लिए काम करते रहेंगे ना किसी पद की लालसा है और ने किसी चीजों की कोई कामना है लेकिन कांग्रेस पार्टी की विचारधाराओं से जुड़े होने के ना थे कांग्रेस में होने के ना थे कांग्रेस की नीटियों के ना थे उपनी उनके पार्टी पे दफ्तर पे हमला होता है उसके बारे में कहते हैं लेकि परचार कुछ और किया जाता है इस समझ में क्या करना आपका है देखे बड़ा स्पस्ट है कुछ सिर्फिरे और कुछ अराजक ततो इस समाज के अंदर और पार्टीयां एक बड़ी सोची पीर बनाने की जो कोशिस की जा रही है पपू है आतंकवादियों से मिले हुए है यह है यह कब का इने पूरा मुल्क बहुत अच्छी तरह से जानता है कि किनके घर सीसे के हैं और किन पर पत्थर फेके जा रहे हैं आज अगर यह बात होती इस तरह की तो राहूल गांदीय और कॉंघ्रेस पॉर्टी को लोग जमिदोस कर देते आज कॉंघ्रेस पार्टी अपने सिधानतों से अपने नीटियों से खड़ी है और आज भी खड़ी रहेगी और दुनिया चाहे इधर से उधर हो जाए मैं देख रहा हूँ बहुत नदिग से देख रहा हूँ इस मुल करार होगी और राहुल गांदी इस देश में परधान मंत्री बनेगे यही मेरी कलतना है यही मेरी कामना है यहीं सब्दों के साथ लेकिन जो उन पर परचार किया जा रहा है राहुल गांदी ने पालमेट में कहा कि सुनामी आने वाला है लेकिन फिर आखिर में हुआ वही बा जिनके घर में आप जाईए जिनके नातेदार इस्तदार और पूरी गंगा में लासे बह रही थी कोई अभाव में आक्सिजन के अभाव में इस बात को राहुल गांदी जी जब कह रहे थे तो इसी पार्लामेंट के अंदर लोग हस रहे थे और मजाक उड़ा रहे थे आज य इसी तरूप से कॉंग्रेस पार्टी में खड़ा रहे गा और हम लोग उनके साथ खड़े हैं ये तमाम जो लोग आये हैं ये तमाम सारे लोग चले जाएंगे गवरानी कोई जरूत नहीं इस वक्त जो राश्ट का सबसे प्रेमी बिनाए जा रहा है भारते जनता पार्टी कहती है कि मैं राश्टी पार्टी हूँ और राश्टे बहुत प्रेम करता हूँ क्या सच है ये ये इतिहास के पन्नों में कैद है वही लोग जिन लोगों ने इस मुल्क में अंग्रेजों के साथ काम किया अंग्रेजों के साथ मिल करके कांग्रेज पार्टी को तोड़ने क काम किया कांग्रेस पार्टी को दबाने का काम किया लेकिन बार इस मुल्क की जंता भारत के लोगों ने कांग्रेस का साथ दिया और अंग्रेस बितानिया होकुमत जमिदोज हो गई और अंग्रेस यहां से चला गया मुझे बहुत कोई संकोच नहीं है मैं राहुल गांधी ज कॉंग्रेस पार्टी और अपने कॉंग्रेस के تمام नौजवानों के साथ हमेशा जोड़ करके इस बात को बहुत सांदार तरीके से हर जगा कहता हूँ कि हम तो सौक्षे कहते हैं कि हम बड़े स्भाविमानी हैं और हम कॉंग्रेस पार्टी के सिपाई हैं जिनों ने इस मुल्क की आजादी के लिए अपनी कुर्बानी दिये गाजीपूर के चपे-चपे में हर गाओं में हर जगा आपको नौज़वानों का कांग्रेशियों का खुन से लिखा हुआ इतिहास मिलेगा और जो लोग आस सत्ता में हैं वही लो कोई शंकोच नहीं धन्यवाद हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया